हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का मेरे channel my family garden in home में। और दोस्तों, आज का वीडियो शुरू करते हैं इन प्यारे प्यारे फूलों के साथ। तो देखिए कितने बढ़िया फूल खिल रहे हैं गार्डन में और ये विंटर सीजन के फ्लावर हैं, बहुत ही प्यारे लगते हैं गार्डन में। तो इनको भी आप अपने गार्डन में लगा सकते हैं और छोटी छोटी चीज़ों से अपने जीवन की खुशियाँ ढूंढ सकते हैं। जैसे हम gardening करते हैं, पौधे लगाते हैं, तो ज़्यादा से ज़्यादा पौधे भी हम लगाएँ। और देखिए दोस्तों, यहाँ पे मैंने लगाया हुआ था मटर। और जैसा कि मैंने पहले बताया हुआ था दोस्तों कि मटर लगाने का कोई अलग सा मेरा रीज़न नहीं था। इस जो मैं किचन वेस्ट कंपोस्ट बनाती हूँ, मैं इसी तरीके से अपनी मिट्टी छत के लिए तैयार करती हूँ। तो इसमें मैंने मिट्टी एक तरीके से तैयार की हुई है, नीचे जो वेस्टेज पड़ा हुआ है और ऊपर से मिट्टी डाल करके ये मैंने कुछ मटर के सीड डाले हुए थे, तो उसमें कुछ हद तक मटर अच्छी हुई हैं। और देखिए मिट्टी सबसे ज़्यादा जो ज़रूरी थी मिट्टी हो गई है और मटर भी काफ़ी बढ़िया हुई है। तो मैंने इसीलिए लगाया था कि जो हमारी मिट्टी है, जो कचरा है नीचे का, डिकम्पोस्ट हो जाए। इसके बाद हम इस मिट्टी को पलट करके सारे ग्रो बैग में थोड़ा थोड़ा मिट्टी इसकी डाल देंगे, यानी कि मिक्सर बना लेंगे इस मिट्टी का। तो इस तरीके से जब आप पौधे लगाते हैं तो जो आपकी मिट्टी बनती है गार्डन के लिए, छत के लिए, क्योंकि हम जब terrace gardening करते हैं तो कोशिश करते हैं कि हमारे छत की जो मिट्टी है वो हल्की रहे, वेट कम रहे। तो इस तरीके से हमें वेट कम रखने के लिए हमें हल्की मिट्टी तैयार करनी होती है। और हल्की मिट्टी जो तैयार होती है, या तो आप गोबर की खाद, कोकोपीट, वर्मी कंपोस्ट, इस तरीके की खाद का यूज कर सकते हैं। अदरवाइज़ इस तरीके से भी कर सकते हैं। अगर आप gardening में ज़्यादा खर्च नहीं करना चाहते, सिंपल gardening करते हैं, तो आपके पास जो चीज़ें हैं उन्हीं से अच्छी gardening की जा सकती है। तो यहाँ पे मैंने यही करने की कोशिश की हुई है। मैं ऐसे ही कंपोस्ट कर लेती हूँ और फिर इस तरीके से खाद बनाती हूँ, तो इससे हमारी मिट्टी भी हल्की रहती है और जो पौधे हैं तो काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिलता है। देखिए यहाँ पे मैंने क्यारी में मटर लगाई हुई है और इसकी फलियाँ देखिए काफ़ी बढ़िया होती हैं। और दोस्तों ग्रीन मटर की तो बात ही क्या है, बहुत अच्छी खाने में टेस्टी होती है। मेरे यहाँ तो बच्चे ऐसे ही तोड़ करके खा लेते हैं। मैंने लगाया भी इसी वजह से था कि जो मार्केट से हमारे यहाँ आती है थोड़ी बहुत, तो उसके लिए सब्जी के लिए यूज हो जाती है, लेकिन ये जो हरी होती है, ताज़ी होती है, ये खाने में बहुत अच्छी लगती है ऐसे ही। तो देखिए दोस्तों, इस तरीके से मटर भी काफ़ी बढ़िया हो जाती है। ऐसा नहीं है कि जो छत पे हम पौधे लगाते हैं तो अच्छे नहीं होते, बहुत अच्छे पौधे तैयार होते हैं, बस थोड़ा सा आप ध्यान रखिए। तो देखिए मटर के साथ साथ मैंने यहाँ पे वेस्टेज में लगाया हुआ टमाटर बोरी में, तो बहुत अच्छे से हो जाती हैं। ये नेचर की देन होती है, प्रकृति हमें बहुत अच्छी चीज़ें सिखाती है। जब हम gardening करते हैं, पौधों से जुड़ते हैं, तो हमारी जीवन शैली भी बहुत अच्छी होती है और आपके विचारों में भी परिवर्तन आता है। अगर आपके घर में कोई डिप्रेस्ड व्यक्ति है, आप उसको पौधों के साथ रख दीजिए, पौधों की रखवाली के लिए रख दीजिए, तो बहुत इससे पॉजिटिव फील होता है।
और देखेंगे उन पौधों के साथ कैसे आपका टाइम समय गुजर जाता है। तो इस तरीके से हम अपने आसपास हरियाली भी लगाने की कोशिश करते हैं, चारों तरफ अपने वातावरण को जो है शुद्ध बनाते हैं, अपने पौधों को लगाते हैं, अपने घरों में ग्रीनरी रखते हैं। तो इस तरीके से देखिए कुछ पौधे आप वेजिटेबल्स लगा सकते हैं, इस तरीके से सब्जियाँ भी उगा सकते हैं। देखिए कितनी बढ़िया फ्रूटिंग हुई है टमाटर में। और ये सिंपल gardening है, जैसे कि मैं हर बार बताती हूँ कि मेरी सिंपल gardening रहती है दोस्तों, मैं ज़्यादा इसमें हाइब्रिड वगैरह सीड नहीं डालती हूँ। देखिए ये घर के बीजों से मैंने पौधे तैयार किए हुए थे और काफ़ी बढ़िया मुझे रिजल्ट भी मिल जाता है। मैं अपनी कोशिश जितना करती हूँ उतना मुझे मिल जाता है। तो यहाँ पे देखिए मैंने टमाटर के साथ साथ और भी कुछ चीज़ें लगाई हुई थी। तो ये टमाटर जो हैं तो सारे पक कर रेडी हो गए हैं। और दोस्तों अगर आप लोगों के यहाँ टेरेस पे गिलहरी वगैरह का अटैक होता है या बंदर आते हैं तो इनको थोड़े से पहले तोड़ करके रख लें, ये एक दो दिन में और अच्छे से पक जाते हैं रखने के बाद, तोड़ कर रख देंगे तो। नहीं तो बंदर वगैरह आएंगे तो ये सारे खा जाते हैं, जानते हो अगर आप लोग। तो देखिए इस तरीके से जो ये ग्रो बैग हैं तो मैं ज़्यादा से ज़्यादा हार्वेस्टिंग इस टाइम पे दिखा रही हूँ आप लोगों को, क्योंकि मैं जल्दी जल्दी इनकी हार्वेस्टिंग कर रही हूँ, क्योंकि मुझे इसके लिए अब समर सीजन की जो वेजिटेबल्स हैं उनके पौधे तैयार करके लगाना है। तो मैं ग्रो बैग खाली करने की कोशिश कर रही हूँ कि जितने खाली हो जाएं, क्योंकि ये सबसे फर्स्ट टाइम के जो टमाटर हैं मेरे, तो बहुत टाइम से मुझे इससे हार्वेस्टिंग मिल चुकी है। अब ये पौधों को मैं सोच रही हूँ जितनी फ्रूटिंग हो चुकी है, अब इनमें नई फ्रूटिंग नहीं हो रही है, तो मैं इन पौधों को अब हटा दूंगी। और इसकी मिट्टी को थोड़ा सा आराम देना ज़रूरी है, मिट्टी को भी रेस्ट देना ज़रूरी है। आप लोग भी अगर पौधे लगाते हैं तो मिट्टी को थोड़ा रेस्ट दीजिए, पलट दीजिए, एक दो दिन के लिए छोड़ दीजिए। टाइम हो आप, आपके पास तो और थोड़ा सा टाइम तक, ज़्यादा टाइम तक भी इसको छोड़ सकते हैं। और सुखा दीजिए मिट्टी को, बस ध्यान रखें कि पूरी तरीके से मिट्टी को ना सुखाएं, नहीं तो इसके पोषण तत्व तो ख़त्म हो जाते हैं। ऐसे सुखाना है आप लोगों को कि मॉइस्चर बना रहे मिट्टी में, इस टाइप से सुखाना है, पूरी तरीके से नहीं सुखा देना है। तो मिट्टी में हवा लगाना, धूप लगाना भी ज़रूरी होता है, वरना जो आप सब्जियां लगाएंगे उसमें भी फंगस हो सकता है। तो इस तरीके से जब gardening करते हैं, सिंपल छोटे-छोटे चीज़ों में आप पौधे लगाइए, बहुत अच्छे से ग्रोथ कर जाते हैं। छोटे-छोटे गमलों में भी फ्रूटिंग कर जाते हैं। और यहाँ पे देखिए ये ग्रो बैग भी मैंने लगभग खाली ही कर लिया है, आज थोड़े से गाजर बची हुई हैं तो मैं इनको निकाल लेती हूँ। ये देखिए करीब इतनी गाजर हैं तो मैं इनको निकाल लेती हूँ, क्योंकि मुझे ग्रो बैग खाली करने के लिए इनको हटा भी लेती हूँ। और ये रेडी भी हो चुकी हैं, क्योंकि मैंने इनकी बहुत पहले बुआई की हुई थी, तो ये काफ़ी बढ़िया हो भी गई हैं। आज जो छोटी-छोटी भी हैं मैं उनको भी निकाल लेती हूँ। और इसके बाद फिर इसकी मिट्टी को जैसा कि मैंने बताया धूप दिखाना है, फिर इसके बाद हम नए सीड लगाएंगे। अगर आप समर सीजन के सीड लगाना चाहते हैं तो अभी से स्टार्टिंग कर दीजिए, तापमान सही हो गया है अब। तो देखिए दोस्तों ये थी मेरी आज की हार्वेस्टिंग, मैंने हार्वेस्ट कर लिया है। वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगा तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तब तक के लिए thank you, bye bye, happy gardening.